चलिए तो आज हम डिस्कस करते हैं, हमारी एक टर्म है पीप। पीप एक नॉर्मल टर्म नहीं है, थोड़ा सा इसके लिए हमें कॉन्शियस होकर पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ये जो पीप है ये एक वेंटिलेटर की सेटिंग है, या हम कह सकते हैं कि एक वेंटिलेटर की सेटिंग की टर्म्स हैं जिसको बोलते हैं पीप। और इसको समझने से पहले हमें कुछ नॉलेज वेंटिलेटर के बारे में लेना पड़ेगा। तो जैसे कि वेंटिलेटर क्या होता है इसके बारे में हमें एक आइडिया है कि एक मशीन होती है जो एक एयर को फ्लो करवाती है पेशेंट के रेस्पिरेशन में, और ये कब यूज़ करते हैं इसके बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे। चलिए तो आज हम समझते हैं कि पीप क्या है। वैसे तो हम बहुत अच्छे से मैकेनिकल वेंटिलेटर पूरा डिस्कस करेंगे, बट एक सेटिंग जो जिसका नाम आ गया यहाँ पे पीप, उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आपके सामने लिखा हुआ है पीप, इस वर्ड का फुल फॉर्म है पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। मतलब एक पॉजिटिव प्रेशर है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपके सामने, पॉजिटिव प्रेशर है जो कि अप्लाई होता है एंड ऑफ एक्सपायरेशन पे। क्लियर है? तो हम लिख सकते हैं कि एक पॉजिटिव प्रेशर है, क्या है? एक पॉजिटिव प्रेशर है जो कि अप्लाई होता है, which apply, which apply at the end of expiration, at the end of expiration. अब एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन दोनों जो टर्मिनोलॉजीज हैं आपको पता है। तो जैसे ही मैंने इंस्पायर्ड किया, मतलब एयर को अंदर ली, उसको बोलते हैं इंस्पायरेशन। जैसे ही मैं बाहर रिमूव करता हूं उसको बोलते हैं एक्सपायरेशन। क्लियर है? तो एक ऐसी सेटिंग, वेंटिलेटर की एक ऐसी सेटिंग, जब मैं लंग्स से एयर को एक्सपायर्ड कर दूं उसके बाद में एल्वियोलाई के ऊपर अप्लाई करनी पड़े। कहां पे अप्लाई करनी है? एल्वियोलाई के ऊपर अप्लाई करनी पड़े। क्यों? To prevent, to prevent from collapse, कि एल्वियोलाई हमारी जो है वो कोलैप्स ना हो जाए, एल्वियोलाई जो है हमारी ये कोलैप्स ना हो जाए। तो कोलैप्स का मतलब क्या है? मान लीजिए कि देखिए, समझिए कि ये एल्वियोलाई है, अब ये इन्फ्लेट और डिफ्लेट होती रहती है। अब यहाँ पे देखिए कि एल्वियोलाई के अंदर एयर नहीं है, एयर बाहर निकल गई है, तो हमें एल्वियोलाई को कोलैप्स होने से बचाना है। तो हमें क्या करना होगा? बाहर से एक पॉजिटिव प्रेशर लगाना होगा। बाहर से क्या करना होगा? एक पॉजिटिव प्रेशर लगाना होगा, ताकि जब हम प्रेशर लगाएं तो एल्वियोलाई कंप्लीट कोलैप्स ना हो। क्लियर है? तो एल्वियोलाई को कंप्लीट कोलैप्स होने से बचाने के लिए हमें एक वेंटिलेटर की एक सेटिंग काम में लेनी होगी जिसका नाम है पीप। और पीप क्या है? पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। एक ऐसा प्रेशर जो कि पॉजिटिव है और कब अप्लाई करना है? At the time of end of expiration, कि जब भी एयर एक्सपायर्ड हो गई उसके एंड टाइम पे हमें एक पॉजिटिव प्रेशर अप्लाई करना है, जिससे कि हमारी एल्वियोलाई कोलैप्स होने से बच सके, हमारी एल्वियोलाई कोलैप्स होने से प्रिवेंट हो सके, इसलिए हमें एक प्रेशर अप्लाई करना है, उसका नाम है पीप। क्लियर है? तो पीप एक मैकेनिकल वेंटिलेटर की सेटिंग है जिसको हम यूज लेते हैं to prevent the collapse from एल्वियोलाई, कि एल्वियोलाई कोलैप्स होने से बच सके। अब यहाँ पे इसके एक नॉर्मल वैल्यू होती है, एक नॉर्मल वैल्यू होती है कि पीप की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। तो पीप की नॉर्मल वैल्यू की मैं बात करूं, अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग मिलती है, बट जर्नल एक नॉर्मल वैल्यू की बात करूं तो वो होता है eight to twelve, eight twelve centimetre of H two, not M M H G, eight to twelve centimetre of H two. ध्यान रखना unit centimetre of H two O में है, not M M of H G. Clear है? तो 8 से 12 एक जनरल रेंज हमने यहाँ डिसाइड की है, किसकी? पीप की। और अगर आप पीप की वैल्यू जितनी ज़्यादा बढ़ाते हैं पेशेंट को उतना ही फुली ऑब्जर्वेशन में आपको रखना पड़ता है, पेशेंट को उतना ही फुली कॉन्शियस के साथ ऑब्जर्व करना पड़ता है। क्लियर है? तो पीप हमारी एक सेटिंग थी मैकेनिकल वेंटिलेटर की, जो कि हमने आपको तो ऐसे ही हमारे डिटेल स्टडी को और कंटिन्यू करने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं Accon इंस्टीट्यूट। और Accon इंस्टीट्यूट अपना एक new online and offline batch twenty third July को स्टार्ट करने जा रहा है। ट्वेंटी थर्ड जुलाई, जिसपे ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों स्टडी के बैच अनाउंस हो रहे हैं, स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे डिटेल स्टडी आपको मिले तो आप ज्वाइन कर सकते हैं free demo classes. Free demo classes हमारी 19, 20 और 21, 19, 20 और 21 तीन दिन रहेंगी। और अगर आपको फ्री डेमो क्लासेस ज्वाइन करनी है तो जो नीचे दिए हुए नंबर हैं उन पे आप कांटेक्ट करें और कांटेक्ट करके फ्री डेमो क्लासेस जरूर लें। Thank you. Join Accon.